दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि फेसबुक से किसी भी पोस्ट को डिलीट कैसे करते हैं या किसी पोस्ट को परमानेंटली हमेशा के लिए कैसे डिलीट कर सकते हैं, या आप फेसबुक के सारे पोस्ट को आप एक साथ डिलीट करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, या गलती से आपने कोई पोस्ट को डिलीट कर दिया है, आपने जाने अनजाने में किसी पोस्ट को डिलीट कर दिया और उसे आप वापस लाना चाहते हैं, रिकवर करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों नॉर्मली उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपने फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे लेफ्ट साइड में ऊपर प्रोफाइल वाले आइकन पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके आप इस तरीके से नीचे जाएंगे तो आपके द्वारा जो भी फोटो वीडियो आप पोस्ट करते हैं वो सारे आपको यहाँ पे नीचे इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ से जिस भी फोटोज़ को, वीडियोज़ को, जिस भी पोस्ट को आप डिलीट करना चाहते हैं तो नॉर्मली आप क्या करते हैं, यहाँ पे इस तरीके से थ्री डॉट पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है मूव टू ट्रैश का, आप इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मूव पे क्लिक करते हैं तो वो पोस्ट यहाँ से गायब तो हो जाती है। एक बार मैं पेज को रिफ्रेश करूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे कि वो पेज यहाँ से गायब हो गई है, लेकिन दोस्तों वो पोस्ट यहाँ से परमानेंटली डिलीट नहीं हुई है। यहाँ पे अभी भी वो पोस्ट आपके फेसबुक अकाउंट में है, जिसके लिए दोस्तों आपको किसी भी पोस्ट को अगर परमानेंटली डिलीट करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है, उस पोस्ट पे इस तरीके से आप फोटो या वीडियो जो भी है उस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद आप राइट साइड में ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिलीट फोटो का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस डिलीट फोटो पे क्लिक करके यहाँ पे अब आप यहाँ से डिलीट पे क्लिक करेंगे तो ये फोटो अब परमानेंटली आपके फेसबुक अकाउंट से डिलीट हो जाएगी। जैसे ही हम यहाँ पे टैप करते हैं तो ये फोटो अब आपके फेसबुक अकाउंट से परमानेंटली डिलीट हो चुकी है। अब लेकिन दोस्तों यहाँ से आपने अगर कोई जाने अनजाने में किसी फ़ोटोज़ को या वीडियोज़ को पोस्ट को डिलीट कर दिया, उसे आप रिकवर करना चाहते हैं तो उसके लिए आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको क्लिक करना है एक्टिविटी लॉग पे। तो एक्टिविटी लॉग पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्रेस का, आप ट्रेस वाले फोल्डर पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो भी फ़ोटोज़ को आपने जिस मेथड से मैंने बताया उस मेथड से आपने अगर डिलीट किया है तो उसे 30 दिनों के अंदर अंदर आप वापस रिकवर कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक फ़ोटो, ये वाली फ़ोटो है, इसे मैंने अभी जस्ट डिलीट किया था। तो इसे आप इस तरीके से सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद नीचे आएंगे तो नीचे में आपको रीस्टोर का ऑप्शन मिलेगा, रीस्टोर पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फिर से आप यहाँ पे रीस्टोर पे क्लिक करेंगे, ये पोस्ट दोबारा से आपके फेसबुक अकाउंट में चला जाएगा। वहाँ पर फिर से सभी को आपका ये पोस्ट वहाँ पर शो होने लग जाएगा। तो इस तरीके से आप डिलीट डिलीट पोस्ट को रिकवर कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों अगर आप अपने द्वारा पोस्ट किया गया किसी भी पोस्ट को, चाहे वो फोटो हो वीडियो हो, और आप उन्हें डिलीट करना चाहते हैं लेकिन एक एक करके आप डिलीट नहीं करना चाहते, आपके फेसबुक अकाउंट में बहुत सारी पोस्ट है और उन सभी को आप एक साथ ऑल सिलेक्ट करके डिलीट करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, फिर से अपने फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करना है और यहाँ पे राइट साइड में अपने फेसबुक प्रोफाइल पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे।
क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक्टिविटी लॉग पे क्लिक करेंगे। फिर आप यहाँ पे पब्लिक पोस्ट का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करके लेफ्ट साइड स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे पब्लिक पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे जितने भी पोस्ट आपने शेयर किए अपने फेसबुक अकाउंट में, चाहे वो फोटोज़ हो वीडियोस हो, वो सभी यहाँ पे आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे, चाहे वो कोई भी पोस्ट हो। और यहाँ से आप जितनी पोस्ट को चाहे डिलीट करना चाहते हैं डिलीट कर सकते हैं। एक दो को डिलीट करना चाहते हैं तो इस तरीके से एक दो तीन चार जितना भी आप डिलीट करना चाहते हैं सिलेक्ट कर लीजिए, या सभी के सभी को आप एक साथ ऑल सिलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे ऊपर में ऑल पे क्लिक करेंगे, सभी ऑल सिलेक्ट हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पे आपको ट्रेस का ऑप्शन मिल जाएगा, आप ट्रेस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद मूव टू ट्रेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों पाँच से दस मिनट का समय लगता है। उसके बाद यहाँ पे जितने भी पोस्ट आपके वो सारे यहाँ से डिलीट हो जाएंगे, लेकिन अभी परमानेंटली डिलीट नहीं हुए। परमानेंट डिलीट करने के लिए दोस्तों आपको ये अभी आपके ट्रेस फोल्डर में चला गया है, जो कि यहाँ पे आपको ट्रेस फोल्डर पे देखने को मिलेगी। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो सारे पोस्ट जो भी आपने अभी डिलीट किए वो यहाँ से देखने को मिलेंगे। फिर यहाँ से आप उन सभी पोस्ट को फिर से ऑल सेलेक्ट करके यहाँ से आप परमानेंट डिलीट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप किसी भी पोस्ट को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं, या गलती से आपने किसी पोस्ट को डिलीट कर दिया है तो उसे आप रिकवर कर सकते हैं।